Hello everyone and a very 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 good morning to all of you. So how are you all? कैसे हैं सभी लोग? बढ़िया, बहुत अच्छे। एक्साइटेड हैं आज के सेशन के लिए? I hope yes. Each and every one of you super duper excited for today's session. How's the josh everyone? How's the josh? Extremely high. चलो ग्रेट। सो आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। जितने भी स्टूडेंट्स हैं जो इनमें से किसी भी एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं और चाहते हैं कि इंडिया के best of the best faculties आपको पढ़ाएँ, तो आप आज के आज ही Unacademy लर्निंग एप्लीकेशन का Subscription ले लेंगे। जब आप Subscription लेंगे आपसे एक रेफरल कोड पूछा जाएगा। कोड में आपको क्या लिखना है? NIMISHA, N I M I S H A। इस कोड को अप्लाई करेंगे आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा। ठीक है, ये फीस स्ट्रक्चर है, बहुत इकोनॉमिकल है और एक ही Subscription में आपको इंडिया के सारे बेस्ट फैकल्टीज़ मिलते हैं। मेरा परफेक्शन क्लास मिलेगा, क्वांट्स मिलेगा, रीजनिंग मिलेगा, जनरल अवेयरनेस मिलेगा। Best of the best faculties के द्वारा सारे के सारे बैंकिंग exams की तैयारी करवाई जाएगी। आप 12 या 24 महीने में से कोई भी एक Subscription ले सकते हैं। आइकॉनिक लेंगे आपको बुक्स भी मिल जाएंगी। कोड आपको क्या लगाना है? कोड आप लगाओगे NIMISHA, N I M I S H A। इस कोड को अप्लाई करोगे आपको मैक्सिमम डिस्काउंट भी मिल जाएगा। You will get maximum discount if you apply the code. और कोड क्या है? NIMISHA। चलिए स्टार्ट करें आज का सेशन। रेडी? ओके। सो पहला वर्ड क्या है? पहला वर्ड है स्क्वैश करना। स्क्वैश करने का मतलब क्या होता है? आपने किसी चीज़ को रोक दिया, कोई चीज़ थी आपने उसको बने रहने से रोक दिया, आपने उसको स्क्वैश कर दिया। मीन्स आपने क्या कर दिया? आपने उस चीज़ को ख़त्म कर दिया। Means you squashed it. Squashed it means you reduced it, you stopped it. कोई दिक्कत स्क्वैश्ड में? पार्ट ऑफ स्पीच क्या हो गया? एक्शन की बात कर रहे हैं तो part of speech is verb, right. अगले वर्ड पे आते हैं डिवॉल्व करना। डिवॉल्व करने का मीनिंग क्या होता है? पावर ट्रांसफ़र कर देना। आपके पास कोई पावर थी, आपने आगे की तरफ ट्रांसफ़र कर दी, इसका मतलब आपने क्या कर दिया? डिवॉल्व कर दिया। आपने पावर को ट्रांसफ़र कर दिया लोअर लेवल पे, सेंट्रल गवर्नमेंट से लोकल गवर्नमेंट के पास चली गई, that is devolve करना। एक्शन की बात कर रहे हैं, part of speech is verb. Bless करना किसी को मीन्स किसी को अप्रूवल दे देना। आपने किसी को ब्लेस किया मतलब वो चीज़ आपने उसको दे दी। He blessed me with that means आपने उसको वो चीज़ दे दी। ब्लेस करने का मतलब ब्लेसिंग्स देना भी होता है। एक्शन है, वर्ब है। पॉजिटेड किसी के सामने रखना, कोई चीज़ किसी के सामने रखना सच्चाई की तरह, that means posit करना। आपने वो चीज़ लोगों के सामने रखी। फिर से एक्शन की बात कर रहे हैं, वर्ब। रैमिफिकेशन पे डबल स्टार मार्क करो। A very important word ramification. Ramification का मतलब क्या होता है? किसी भी चीज़ के कॉम्प्लिकेटेड रिजल्ट्स, कॉम्प्लिकेटेड और अनएक्सपेक्टेड रिजल्ट्स किसी भी चीज़ के, उनको हम क्या बोलते हैं? Ramification. Part of speech is what? Part of speech is noun. कोई दिक्कत यहाँ तक?
चलो अगला वर्ड मेलाइन, स्टार मार्क करो। रूट वर्ड क्या है? मैला। मैला रूट वर्ड का मीनिंग क्या होता है? बैड। तो मेलाइन वर्ड का मीनिंग क्या हो गया? कोई ऐसी चीज़ जो नुकसान पहुंचाए, उसको हम क्या बोलते हैं? Malign, something that causes harm, evil. Part of speech is adjective. Deliberations, last में आई ओ एन लग रहा है, पार्ट ऑफ स्पीच क्या हो गया? नाउन। डेलिबरेशन मीन्स डिस्कशन, जहाँ पे आप किसी भी चीज़ को डिस्कस करते हो उसको क्या बोलते हैं? डेलिबरेशन। एक वर्ड होता है डेलिबरेटली। इस डेलिबरेटली का मतलब क्या होता है? जानबूझ के। ये बिल्कुल ही अलग वर्ड है। तो डेलिबरेशन का मीनिंग होता है डिस्कशन, जबकि डेलिबरेटली वर्ड का मीनिंग क्या होता है? जानबूझ के, मीन्स इंटेंशनली। इनकम्बेंट के दो मीनिंग्स होते हैं। एक मीनिंग तो होता है वो इंसान जिसके पास ऑफिस है, जिसके पास कुर्सी है, उसको इनकम्बेंट बोलते हैं। यहाँ पे ये नाउन का रोल प्ले करता है। एक इनकम्बेंट का मीनिंग क्या होता है? ज़रूरी। एक इनकम्बेंट का मीनिंग क्या होता है? कोई ऐसी चीज़ जो क्या है, ज़रूरी है, इंपॉर्टेंट है, नेसेसरी है, तब ये किसका रोल प्ले करता है? तब ये एडजेक्टिव का रोल प्ले करता है। तो इनकम्बेंट के ये दोनों मीनिंग्स होते हैं। Vague is what? Ambiguous. Ambiguous का मीनिंग क्या होता है? कोई चीज़ जो क्लियर नहीं है, जो एम्बिगुअस है, something which is not clearly expressed, that is ambiguous. Part of speech क्या हो गया? एडजेक्टिव। वेन करना, धीरे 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 करके कमज़ोर करते पड़ते जाना, इसके ऊपर भी डबल स्टार मार्क करो। अब very important word, wane means धीरे धीरे करके वीक होते जाना, कम इंपॉर्टेंट होते जाना। एक्शन की बात कर रहे हैं, वर्ब। बियॉइड भी एक बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, डबल स्टार मार्क कीजिए। इसका मतलब क्या है? किसी चीज़ को सपोर्ट करना, किसी चीज़ को और ऊपर की तरफ लेके जाना, उसको और सक्सेसफुल बना देना, एनकरेज करना, मोटिवेट करना, दैट इज़ बियॉइड। एक्शन की बात कर रहे हैं, पार्ट ऑफ स्पीच क्या हो गया? वर्ब। समझ में आ रही है vocabulary सभी को? एवरीवन येस और नो? एक थम्स अप लगा के अपनी अटेंड, थम्स अप दे के अपनी अटेंडेंस दे दो सभी लोग। Everyone please give a thumbs up so that I get to see your names, सभी के सभी लोग। बिलीगड, बिलीगड भी बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है। बिलीगड मीन्स जिसके पास बहुत सारी प्रॉब्लम्स हो, बहुत सारी प्रॉब्लम्स होना, बहुत सारी डिफ़िकल्टीज होना, दैट इज़ व्हाट बिलीगड। इम्पेरेटिव बहुत ज़रूरी, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये भी क्या है? एडजेक्टिव है। ये भी क्या है? एडजेक्टिव है। इमेनेट करना, किसी एक तरफ से बाहर निकलना। इमेनेट करना इज किसी सोर्स से बाहर निकलना, इसको क्या बोलते हैं? इमेनेट करना। एक्शन की बात कर रहे हैं, पार्ट ऑफ स्पीच क्या हो गया? It is a verb. Clear vocabulary सभी को? चलिए आ जाते हैं आज के editorial पे, and the topic is election referendum. अच्छा एक चीज़ आप सभी को पता है ना, आज परफेक्शन क्लास में मैराथन सेशन है, आई होप सभी को पता है। तीन घंटे की मैं आप लोगों की मैराथन लेने वाली हूँ, थ्री आवर्स मैराथन है।
आज और कल में, और सबके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट है, Unacademy स्पेशल क्लास में है, ज़रूर अटेंड कीजिएगा। Very very important for all of you. साढ़े आठ बजे से दस बजे तक आज है, सिमिलरली साढ़े आठ बजे से दस बजे तक कल है। Yes, and it is for everyone, सबके लिए है। हम सारे टॉपिक्स उसमें डिस्कस करेंगे एक एक करके, तो make sure that you attend it. चलो यहाँ पे आ जाते हैं इलेक्शन रेफरेंडम। चलो एस एन पी को जो इलेक्शंस हैं वो स्कॉटलैंड के इंडिपेंडेंस के बारे में नहीं बनाने चाहिए। चलो देखते हैं ऑथर क्या कहना चाह रहे हैं। Let's see what the author is trying to tell us. Read कीजिए एवरीवन, सभी लोग रीड करेंगे। जैसे ही पढ़ लेंगे कमेंट करेंगे डन। हाँ बिल्कुल बेटा, जो लाइव वाला अफोर्ड नहीं कर पा रहे उन्हीं के लिए तो निकाला है रिकॉर्डेड वाला परफेक्शन पिछले साल वाला। वाई टी पे नहीं, Unacademy स्पेशल क्लास पे है। कोड लगेगा NIMISHA, N I M I S H A, class open हो जाएगी सबके लिए। चलो क्या लिखा हुआ है, the United Kingdom Supreme Court ruling, जो यूके के सुप्रीम कोर्ट का रूलिंग, रूलिंग मीन्स जो जजमेंट आया, हैज़ एक्सटिंग्विश्ड, एक्सटिंग्विश मीन्स ख़त्म कर दिया उसने। क्या ख़त्म कर दिया? इस समय के लिए तो कम से कम उसने ख़त्म कर दिया दी होप्स, उम्मीदें। किस चीज़ की उम्मीदें ख़त्म कर दी? कि स्कॉटिश नेशनल पार्टी जो है वो इस साल के अंत में, लेटर नेक्स्ट ईयर, मतलब नेक्स्ट ईयर के लास्ट में क्या करेगी, या कंसल्टेटिव प्लेबिसाइट करेगी। What is consultative plebiscite? Plebiscite का मीनिंग होता है सबका वोट लेना। कंसल्टेटिव मीन सबसे कंसल्ट करके, सबकी जानकारी में। तो a non binding, non binding means जो ऑप्शनल हो, non binding is optional, referendum is public vote.
तो ये जो एक पब्लिक वोट करेगी जो कंपलसरी नहीं होगा, किस टॉपिक के ऊपर, कि क्या स्कॉटलैंड को एक इंडिपेंडेंट कंट्री बन जाना चाहिए या नहीं बनना चाहिए। जो हाईएस्ट कोर्ट है, जो सुप्रीम कोर्ट है, उसने स्क्वैश कर दिया। स्क्वैश का मतलब क्या है? हटा दिए, पुट एन एंड टू, ख़त्म कर दिए दोनों क्लेम्स जो स्कॉटिश गवर्नमेंट ने किए थे। पहला क्लेम क्या किया था स्कॉटिश गवर्नमेंट ने कि जो कंसल्टेटिव एस्पेक्ट है, कंसल्टेटिव मीन्स हम सिर्फ एडवाइस ले रहे हैं रेफरेंडम का, ये पब्लिक वोट सिर्फ एडवाइस के लिए है। इसका मतलब ये हुआ कि इसका कोई भी कॉन्स्टिट्यूशनल कॉन्सिक्वेंस नहीं होगा, मतलब कोई इसे ज़बरदस्ती नहीं लगवा सकता या इससे कॉन्स्टिट्यूशन को चेंज नहीं कर सकता। ये सिर्फ कंसल्टेटिव है और ये सिर्फ और सिर्फ किसके पावर में होगा? ये सिर्फ और सिर्फ डेवलप डिवॉल्व पावर्स का, within the legal scope of devolved powers, ये सिर्फ इनके स्कोप में होगा। डिवॉल्व मीन्स एक से दूसरी जगह पावर ट्रांसफ़र कर दी गई है। और दूसरा क्या था कि दैट इट कैरिड लेजिटिमेसी, ये लीगल है इंटरनेशनल लॉ के अंदर, जो हमें काम कर रहे हैं ये लीगल है, जो अलाउ करता है democratic expressions of the right to national self determination, कि ये हम सबके पास ये हक है कि हम इस बात को डिटरमाइन कर सकें कि हमें हमारी कंट्री को लेके हम कुछ भी आपस में डिस्कस कर सकें, हमें इस बात का हक है। तो basically what is the summary? Summary ये हुई कि सुप्रीम कोर्ट ने उस उम्मीदों को ख़त्म कर दिया है। उम्मीदें क्या थी? उम्मीदें ये थी कि एक पब्लिक वोट होगा और उसमें ये जाना जाएगा कि क्या स्कॉटलैंड को एक इंडिपेंडेंट कंट्री बनना चाहिए या नहीं करना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट ने इस बात को हटा दिया। सुप्रीम कोर्ट ने दोनों ही क्लेम्स को बिल्कुल ही स्क्वैश कर दिया, ख़त्म कर दिया। पहला क्लेम ये था कि वो कंसल्टेटिव एस्पेक्ट है, मतलब वो नॉन बाइंडिंग होगा, कॉन्स्टिट्यूशनल नहीं होगा और सिर्फ और सिर्फ पावर्स के स्कोप में होगा। और दूसरी चीज़ कि ये बात लीगल है इंटरनेशनल लॉ के अंदर, जो कहता है कि हाँ सब लो-, लोगों के एक्सप्रेशंस को हम ले सकते हैं, कंसिडर कर सकते हैं। समझ आया सभी को? एवरीवन? चलो, everyone did you understand it? चलो नेक्स्ट पैराग्राफ।
The court argued, court ने क्या आर्ग्यू किया कि जो डिवॉल्व पार्लियामेंट है, जिसको पावर्स दी गई हैं हॉलीरूड में, उसके पास पावर नहीं है कि वो दूसरा रेफरेंडम करवा सके, दूसरी बार वो लोगों से वोट ले सके। Referendum is also plebiscite, means public vote ले सके इंडिपेंडेंस को लेके। तो कोर्ट ने बोला इनके पास पावर नहीं है कि ये पब्लिक वोट ले सके इंडिपेंडेंस को लेके। पहली बार ऐसा 2014 में हुआ था, जब तक जो वेस्टमिंस्टर की जो पार्लियामेंट है वो इस बात को मान जाए, agreed it could do so, जब तक ये लोग हाँ नहीं कर देते, जब तक इस वाली पार्लियामेंट के पास पावर नहीं है कि वो रेफरेंडम ले ले इंडिपेंडेंस पे। विच अनसरप्राइजिंगली, जो चौंकने वाली बात ऐसी कोई है नहीं कि इतनी ज़्यादा पॉलिटिकल अनसर्टेनिटी बनी हुई है कि इट हैज़ नॉट ब्लेस्ड, उसने वो पावर नहीं दी है। तो क्या दिया हुआ है कि जब तक वेस्टमिंस्टर की पार्लियामेंट नहीं कह देती कि आप रेफरेंडम ले सकते हो, तब तक हॉलीरूड की पार्लियामेंट रेफरेंडम नहीं ले सकती। और वेस्टमिंस्टर की पार्लियामेंट ने मना कर दिया है, अभी तक वो पावर नहीं दी है। साथ के साथ यूके के सुप्रीम कोर्ट ने और क्या बात आगे रखी, पोजिटेड मीन्स पुट फॉरवर्ड। तो यूके का जो सुप्रीम कोर्ट है उसने एक बात और आगे रखी कि जो एसएनपी का जो ड्राफ्ट बिल है कि वो एक रेफरेंडम करवाना चाहते हैं, उसका जो है कॉन्स्टिट्यूशनल इम्पैक्ट पड़ेगा, रैमिफिकेशन मीन्स इम्पैक्ट पड़ेगा। दूसरी बात जो कोर्ट को पता लगी वो क्या थी कि जो स्कॉटलैंड की जो पोजीशन है यूके के रिस्पेक्ट में वो कंपैरेबल नहीं है उस सिनेरियो में कि कोई ऐसा रीजन हो जिसको एक बहुत ही ख़राब पावर ने ऑक्यूपाई किया हो और उसको एक्सप्लॉइट कर रहा हो या फिर उसको डेमोक्रेटिक रिप्रेजेंटेशन का हक ना दिया जा रहा हो। तो स्कॉटलैंड कोई ऐसी पोजीशन में नहीं है। स्कॉटलैंड जो अलग होना चाहता है, स्कॉटलैंड जो एक इंडिपेंडेंट नेशन बनना चाहता है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि देखो तुम उस पोजीशन में नहीं हो, ऐसा नहीं हो रहा कि तुम्हें कहीं से एक्सप्लॉइट कर रहे हैं, ऐसा नहीं हो रहा कि तुम्हें कोई फॉरेन पावर ने ऑक्यूपाई किया हुआ है, ऐसा नहीं हो रहा कि तुमसे को तुम्हारा कोई हक छीना जा रहा है, ऐसा कुछ भी नहीं हो रहा। तो तुम ये क्यों कह रहे हो कि तुम्हें इंडिपेंडेंट नेशन बनना है या तुम्हें एक पब्लिक वोट करवाना है कि हमें इंडिपेंडेंट होना चाहिए या नहीं होना चाहिए। तो सुप्रीम कोर्ट ने इस बात से साफ इनकार कर दिया कि भाई ऐसा नहीं होने वाला है, पब्लिक रेफरेंडम की मैं परमिशन नहीं दे सकता। समझ आया सभी को? कॉलोनियल का मतलब होता है जब कोई और कंट्री किसी और कंट्री में जाके अपना कंट्रोल ले लेती है, उसको बोलते हैं कॉलोनियल एक्सपेंशन। जैसे ब्रिटिशर्स ने इंडिया में कंट्रोल लिया था तो वो क्या था बेटा, कॉलोनियल एक्सपेंशन था। एक्सप्लॉइट मीन्स किसी का गलत फ़ायदा उठाना। Next paragraph.
अमृता बेटा आपने ढंग से चेक नहीं किया होगा, जो रिकॉर्डेड परफेक्शन क्लासेस वाला बैच है ना, उसमें मोर देन सेवेंटी क्लासेस अपलोड हो चुकी है। सेवन ज़ीरो, आप टेन कह रहे हो, सेवेंटी प्लस क्लासेस अपलोड हो चुकी है। आगे क्या लिखा हुआ है, given that this basic standard for making claims, ये जो स्टैंडर्ड हो गया कि हमें इंडिपेंडेंस चाहिए इंटरनेशनल लॉ के अंदर, अब ये चीज़ मीट नहीं कर सकते भाई, ऐसे कैसे हर कोई बोलेगा कि हमें इंडिपेंडेंस चाहिए। आ, टॉप कोर्ट की आंखों में ज़रूरी नहीं है कि ये जो डिस्कशंस हैं बॉर्डर्स के बाहर भी जाएं, कि ये सब डिस्कशंस नहीं होने चाहिए। एक जो चीज़ है वो बिल्कुल क्लियर है कि जो एसएनपी के जो लीडर हैं और जो फर्स्ट मिनिस्टर हैं स्कॉटलैंड के निकोला स्टर्जन, वो कोई एक्सट्रीमिस्ट नहीं है, वो ऐसे नहीं कोई कट्टर नहीं है। उन्होंने इस बात को माना कि स्कॉटिश गवर्नमेंट को फॉलो करना होगा कोर्ट की रूलिंग्स को, वो कोई प्रोटेस्ट प्रोटेस्ट नहीं कर रहे, उन्होंने मान लिया कि हम फॉलो करेंगे जो कोर्ट ने कहा है, लेकिन फिर भी उन्होंने बोला कि वो चाहती हैं कि जो यूके के जो नेक्स्ट जनरल इलेक्शंस हों वो एक डी फैक्टो रेफरेंडम हो इंडिपेंडेंस पे, मतलब जो अगले इलेक्शंस हों वो हमें बताएं कि इंडिपेंडेंस को लेकर लोगों का क्या ओपिनियन है। और यही प्लान है एसएनपी का कि वो एक सिंगल इशू से कैंपेन बनाए जो कि यूके की कंजर्वेटिव पार्टी से अलग नहीं होगा, जो बहुत सारे इलेक्शंस को रेफरेंडम की तरह करती थी ब्रेक्सिट पे। तो मतलब क्या है, वो क्या चाहते हैं, वो चाहते हैं कि जो यूके के नेक्स्ट जनरल इलेक्शंस हो उसमें बात हो इंडिपेंडेंस को लेके और इस इशू को वो उठाएं। तो एसएनपी के लीडर का ये क्या है, ये उनका प्लान है। हालांकि वो एक्सट्रीमिस्ट नहीं है, एक्सट्रीमिस्ट का मतलब ये नहीं है, मतलब होता है कि कोर्ट ने मना कर दिया तो वो कोई प्रोटेस्ट करेंगे या लोगों को भड़काएंगे या कुछ ऐसा कुछ भी नहीं है। जो कोर्ट ने बोला उन्होंने उस बात को मान लिया। ब्रेक्सिट था ब्रिटेन का एग्जिट यूरोपियन यूनियन से, उसको बोला जाता था ब्रेक्सिट। पहले जो ब्रिटेन था वो ईयू का पार्ट हुआ करता था, फिर ब्रिटेन ने बोला कि मुझे इस ईयू का पार्ट नहीं बनना है, तो मुझे क्या कर दो, मुझे एग्जिट करवा दो। तो ये जो ब्रिटेन का एग्जिट था इसको क्या बोला गया, Brexit. De facto means by facts. चलो लास्ट पैराग्राफ। अबाइड मीन्स बेटा फॉलो करना। Ought means should.
इस टॉपिक से दो रिलेटेड इश्यूज हैं। पहला ये कि जो पॉलिटिकल स्पेस है स्कॉटिश वोटर्स के लिए, स्कॉटलैंड के लोग के लिए, कि वो अपनी प्रेफरेंसेस बता पाएँ उन इश्यूज़ को लेके, उससे अलग कि स्कॉटलैंड को इंडिपेंडेंट होना चाहिए या नहीं, ये सब चीज़ें हट जाएंगी और ये बात वहाँ की डेमोक्रेसी के लिए अच्छी नहीं है। दूसरा पॉइंट ये है कि अगर एसएनपी जो है इंडिपेंडेंस रेफरेंडम इशू का इस्तेमाल करती है अटेंशन से हटाने के लिए अपनी परफॉर्मेंस से गवर्नमेंट में, एज एन इनकम्बेंट अभी ऑफिस में है एसएनपी, तो ये भी फ़ायदा नहीं देगा अच्छी गवर्नेंस को स्कॉटलैंड में। वेस्टमिंस्टर अच्छा काम करेगा कि वो स्कॉटिश हार्ट्स एंड माइंड्स को जीत ले, ना कि रिलाई करे मुश्किल रूट पे जुडिशियल एंड पॉलिटिकल वीटोज को लेके रेफरेंडम में। तो ऑथर ने क्या बोला? ऑथर ने बोला देखो, अगर वहाँ की जो गवर्नमेंट है, जो एसएनपी पार्टी है, अगर वो ये इंडिपेंडेंस वाले इशू को ही लेके आती है इन इलेक्शंस में, तो लोगों की अटेंशन सब जगह से हट जाएगी, ना ही किसी और इशू पे बात होगी, ना ही कैसी परफॉर्मेंस रही है उस पर बात होगी, ना ही गुड गवर्नेंस पे बात होगी। तो ये सब चीज़ें अच्छी नहीं है। इस सिंगल इशू के ऊपर अगर पूरे पूरे इलेक्शंस हो जाए, दैट इज़ रॉन्ग। इन सब चीज़ों को छुपा, इन सब चीज़ों के ऊपर अटेंशन हटाने से कोई फ़ायदा नहीं होगा। तो फ़ायदा किस चीज़ से होगा कि आप स्कॉटलैंड के लोगों का दिल और दिमाग जीतो, ना कि इस रेफरेंडम के ऊपर पूरा का पूरा डिपेंड करो, ना कि इसको इशू बनाओ। आपको उनको अच्छी गवर्नेंस देनी है, आपको उनके बाकी के इश्यूज़ को सॉल्व करना है, आपकी परफॉर्मेंस अच्छी होनी चाहिए। इनकम्बेंट मीन्स जिसके पास कुर्सी है, जो ऑफिस होल्डर है, उसको बोलते हैं इनकम्बेंट बेटा। समझ आया फर्स्ट आर्टिकल एवरीवन? वीटोज का मतलब वही हो गया एक तरीके से ना, जिसके पास राइट हो किसी डिसीजन को चेंज करने की। अब हम क्या करेंगे, दूसरा आर्टिकल, अब Reading नहीं करेंगे बेटा, आप क्या करेंगे, skimming करेंगे। The constitution of India deserves better. India का जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो बहुत और भी बहुत अच्छा डिजर्व करता है। चलो देखते हैं ऑथर क्या कहना चाह रहे हैं, बस मुझे मेन आइडिया बताना। चलो, एसएनपी बेटा वहाँ की पार्टी का नाम है। हाँ, आज का और कल का परफेक्शन बैच सबके लिए फ्री है बेटा। जो बच्चे कह रहे हैं कि मैं फ्री वाला ले लूँ, तो आज का और कल का परफेक्शन बैच सबके लिए फ्री है, मेक श्योर आप अटेंड कीजिएगा। जिन्होंने Subscription ले लिया है वो लाइव आएंगे बेटा, पुरानी वाली क्लासेस को तब करेंगे जब किसी दिन क्लास नहीं हो रही, अदरवाइज लाइव आओगे साढ़े आठ बजे रोज़।
क्या लिखा हुआ है, क्या समझ में आया? जो इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन है उसको असेंबली ने अडॉप्ट किया था, we the people of India, हम लोगों के लिए अडॉप्ट किया गया था कॉन्स्टिट्यूशन। बहुत लंबे टाइम तक नोटिस नहीं हुआ, डे सेलिब्रेट किया कॉन्स्टिट्यूशन डे की तरह 2015 को से। 2015 से नवंबर 26 को कॉन्स्टिट्यूशन डे माना जाता है। आज नवंबर 26 है, तो आज कौन सा डे है? Today is constitution day. So happy constitution day to all of you. आज के दिन हमारा कॉन्स्टिट्यूशन अडॉप्ट किया गया था। चलो, ये जो दिन है बहुत ही इंपॉर्टेंट दिन है कंट्री के लिए। इस दिन हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बना था गवर्नमेंट्स के लिए, लेकिन ज़रूरी है कि हम सेलिब्रेशंस के आगे बढ़ें और हम इश्यूज़ को भी देखें जितने भी इस चीज़ से रिलेटेड थे। तो अगर हम इस जितने भी इश्यूज़ हैं, मतलब ऑथर ने क्या बोला, ऑथर ने बोला कि चलो खुशी की बात है, सेलिब्रेट करने की बात है, लेकिन इससे भी ज़्यादा ज़रूरी है कि जो प्रॉब्लम्स हैं हम उनकी तरफ भी क्या करें, हम उनकी तरफ भी अपनी नज़रों को डालें। तो प्रॉब्लम्स की तरफ भी नज़रों को डालने की ज़रूरत है। किस चीज़ से रिलेटेड प्रॉब्लम्स? जो प्राइमरी पार्चमेंट, पार्चमेंट भी जो हमारी कंट्री का सबसे इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है उससे रिलेटेड। फॉर एग्जाम्पल, अगर हम एक सवाल पूछें कि कितनी अवेयरनेस है लोगों को कॉन्स्टिट्यूशन की, तो आंसर अच्छा नहीं होगा। ये बात समझ में आती है कि जो लोग पढ़े लिखे नहीं हैं उनको कॉन्स्टिट्यूशन की अवेयरनेस नहीं है, लेकिन सिचुएशन एजुकेटेड सेक्शंस में भी कुछ अलग नहीं है। सच्चाई ये है कि कॉन्स्टिट्यूशन हालांकि हमारा एक इंटीग्रल पार्ट है, हमारा एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, फिर भी लोगों को कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में बहुत कुछ नॉलेज नहीं है। तो ऑथर ने क्या बोला, मेन आइडिया क्या है कि कॉन्स्टिट्यूशन हमारा इतना इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है, फिर भी लोगों को अवेयरनेस नहीं है। जिन लोग, जो लोग पढ़े लिखे नहीं उनकी बात नहीं कर रहे, एजुकेटेड लोगों को भी कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में अवेयरनेस नहीं है। ये चीज़ बहुत दुख देने वाली है हमारी कंट्री के लिए। चलो आगे पढ़िए।
बहुत प्यारा आर्टिकल है, इट्स अ वंडरफुल आर्टिकल, मज़ा आएगा आप लोगों को पढ़ने में। कॉन्स्टिट्यूशन का इम्पैक्ट हमारी डे टू डे लाइफ में पड़ता है, हालाँकि हो सकता है हम अवेयर ना हो। अगर हम किसी पुलिसमैन को रोक पूछते हैं कि वो हमको क्यों रोक रहा है, तो क्यों पूछ पाते हैं? क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन ने हमें वो हक दिया है। जो न्यूज़पेपर हम पढ़ते हैं, जो टीवी चैनल्स हम देखते हैं, हम बस से ट्रैवल करते हैं, ट्रेन से ट्रैवल करते हैं, गाड़ी से ट्रैवल करते हैं, पासपोर्ट लेते हैं, फ्लाई करते हैं, कोई भी काम करते हैं, खाना खाते हैं, फैशनेबल आउटफिट्स खरीदते हैं, कॉन्स्टिट्यूशन है जिसने ये सब पॉसिबल करवाया है हमारी फंडामेंटल राइट्स के थ्रू। हम मूव करते हैं, हम बातचीत करते हैं, हम अपनी पसंद के बारे में बताते हैं, चीज़ों को ख़रीदते हैं, बेचते हैं, ट्रेड करते हैं, कपड़े पहनते हैं। ये सारे के सारे फ्रीडम्स कहाँ से आते हैं? ये सारे के सारे फ्रीडम्स हमारे कॉन्स्टिट्यूशन से आते हैं। कॉन्स्टिट्यूशन ने हमें ये हक दिया है, इसीलिए हम ये सब चीज़ें कर पाते हैं। तो इम्पोर्टेंस ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन बताया गया है कि कॉन्स्टिट्यूशन ने हमें जो हक दिए हैं उन सब की वजह से हम अपनी ज़िंदगी नॉर्मली जी पाते हैं। चलो आगे। रेलिश मीन्स एंजॉय करना बेटा, इमेनेट मीन्स कहीं से निकलना। आगे बढ़िए। आगे ये फ्रीडम्स हमें नहीं मिलते थे, इंडिपेंडेंस नहीं था जब मिला था हमें, ब्रिटिशर्स के टाइम पे ये फ्रीडम्स हमारे पास नहीं थे। जब हम इंडिपेंडेंस हमें मिलने वाला था, हमारे फ्रीडम फाइटर्स चाहते थे कि हम पास्ट से बिल्कुल, पास्ट इतना हमारा ख़राब रहा है, हमारा फ्यूचर उतना ख़राब ना रहे। उन्होंने एक नई सोसाइटी बनाई कॉन्स्टिट्यूशन के थ्रू। कॉन्स्टिट्यूशन को एक पेन से पेन से डिक्लेयर किया गया कि सारे सिटीजन्स इक्वल हैं, चाहे कोई भी कास्ट हो, क्रीड हो, कलर हो, जेंडर हो, हर सिटीजन इक्वल है। ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ थी एक ऐसी कंट्री के लिए जहाँ पे बहुत सारे religions, rituals, ignorance of poverty थी, जिसकी वजह से इनइक्वालिटी थी मेन और विमेन के बीच में, रिच और पुअर के बीच में, पढ़े लिखे और ना पढ़े लिखे के बीच में, लर्नेड के बीच में और कॉमन इंसान के बीच में। इन सारी चीज़ों को अलग हटा के कॉन्स्टिट्यूशन जो है हर किसी को इक्वालिटी देता है, हाँ, सबको एक लेवल प्लेइंग फील्ड देता है, चाहे वो कमज़ोर भी क्यों ना हो, चाहे वो मीक इज़ ऑल्सो कमज़ोर। तो पूरे में क्या लिखा हुआ है, वर्ज मीन्स बिल्कुल लास्ट पॉइंट पे होना, हम उस, उस अंत पे ही थे, मतलब हमें इंडिपेंडेंस जब मिलने ही वाला था। तो क्या लिखा हुआ है कि कॉन्स्टिट्यूशन ही है जो हमें इक्वालिटी देता है। इंडिया में पहले इक्वालिटी नहीं थी, इंडिया में पहले हमें हमारे हक नहीं मिलते थे, ब्रिटिशर्स के टाइम पे हमारे पास ये सब राइट्स नहीं थी और बहुत कुछ इनइक्वालिटी, बहुत कुछ डिफ्रेंसिएशन था। कॉन्स्टिट्यूशन ही वो चीज़ थी जिसने हमें सारे हक दिए, कॉन्स्टिट्यूशन ही वो चीज़ थी जिसको जो इक्वालिटी लेके आया।
चलो नेक्स्ट पैराग्राफ। लेटी मीन्स जो लोग नॉर्मल लोग होते हैं, ऑर्डिनरी पीपल, उनको बोलते हैं लेटी। आगे क्या लिखा हुआ है, इस बात में कोई मनाही नहीं है कि लॉ जो है वीक सोर्स है इंसान की थिंकिंग चेंज करने में, उसका बिहेवियर चेंज करने में। कॉन्स्टिट्यूशन ने हर किसी को इक्वल बोला, इक्वालिटी सिर्फ कॉन्स्टिट्यूशन लिख देने से नहीं आती, लेकिन अगर हम इसे अपने बच्चों को दें, सोशल चेंज पॉसिबल है। अगर हम सारे बच-, अपने बच्चों को सिखाएँ कि वो झूठ ना बोलें, चो-, चोरी ना करें, क्या हम उनको नहीं सिखा सकते कि अपने क्लासमेट्स को बिना किसी पार्शियलिटी के ट्रीट करें, सबको इक्वल ट्रीट करें? यही हमारा कॉन्स्टिट्यूशन भी कहता है, लेकिन हमें, हम अवेयर ही नहीं है कॉन्स्टिट्यूशन जो कहता है। आर्टिकल 15 कहता है कि जो स्टेट है वो कोई भी डिस्क्रिमिनेशन, कोई भी भेदभाव नहीं करेगा रिलीजन के बेस पे, रेस के बेस पे, कास्ट के बेस पे, सेक्स के बेस पे, प्लेस ऑफ बर्थ के बेस पे, किसी भी बेस पे कोई भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगा। ये सेंटेंस कितना अच्छा होता अगर इस सेंटेंस में द स्टेट की जगह सोसाइटी होता। Preamble is introduction to the constitution बेटा। प्रियम्बल क्या होता है? कॉन्स्टिट्यूशन का इंट्रोडक्शन। तो ऑथर ने क्या बोला? ऑथर ने बोला हमें अपने बच्चों को सिखानी चाहिए अच्छी चीज़ें, हमें अपने बच्चों को इक्वालिटी सिखानी चाहिए। कॉन्स्टिट्यूशन भी यही कहता है कि इक्वालिटी होनी चाहिए। चलिए लास्ट पैराग्राफ रीड करेंगे सभी लोग।
पढ़ लिया? क्या लिखा हुआ है? क्या किसी पेरेंट ने कभी सोचा है इस बारे में, जब वो अपने बच्चों को बड़ा करते हैं, उनको अच्छी मैनर्स सिखाते हैं, अच्छी वैल्यूज़ सिखाते हैं? जो हम वैल्यूज़ हम सिखाते हैं अपने बच्चों को, वो तो उनके माइंड को डैमेज करते हैं। हम उनको बोलते हैं डॉक्टर बन जाओ, इंजीनियर बन जाओ, या खूब सारे ना दहेज ले लेना शादी में। अनफॉर्चुनेटली कोई भी फोकस नहीं होता कॉन्स्टिट्यूशन पे स्कूल लेवल पे। टर्शरी की तो बात ही मत करो, टर्शरी मीन्स प्राइमरी के बाद जो सेकेंडरी, सेकेंडरी के बाद जो टर्शरी होती है, प्राइमरी लेवल तक पे कोई कॉन्स्टिट्यूशन पे फोकस नहीं होता। कॉन्स्टिट्यूशन को रिकग्निशन चाहिए एजुकेशनल सिस्टम में। नवंबर 26 को हमें कॉन्स्टिट्यूशन डे की तरह सेलिब्रेट करते हैं, ये बात अच्छी है, लेकिन हमें सिर्फ सिम्बॉलिज्म पे ही नहीं रुकना है, हमें वो सारे इश्यूज देखने हैं जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन डील करता है और अपनी ज़िंदगियों को और अच्छा बनाना है। हमारे जो पुरानी टेक्स्ट हैं, जैसे कि वसुधैव कुटुंबकम, जो कहता है कि सारी की सारी जो इंसान ह्यूमैनिटी है, जो सब जो है वो हमारी फैमिली है, हर इंसान दूसरे इंसान से रिलेटेड है, तो हमें सबसे पहले अपने साथियों को, अपने फेलो इंडियंस को अपना भाई मानना चाहिए, फ्रेटर्निटी की तरह देखना चाहिए, भाईचारा होना चाहिए आपस में। लास्ट, ये हमें तभी पता चलेगा जब हम कॉन्स्टिट्यूशन का फर्स्ट पेज खोलेंगे। इसके लिए हमारे पास कॉन्स्टिट्यूशन की कॉपी होनी चाहिए और ये एक मूवी टिकट से भी सस्ती आती है। कॉन्स्टिट्यूशन हर किसी के घर में होना चाहिए, ऑथर ने बोला, और हमें उस कॉन्स्टिट्यूशन को पढ़ना चाहिए। यस, चलो समझ में आए दोनों आर्टिकल्स। फेलो मीन्स साथी, साथ के। चलिए match the columns for you. Volition means आपकी इच्छा, अनवील्ड किसी चीज़ को सामने लेके आना, बोल्स्टर किसी चीज़ को स्ट्रॉन्ग बनाना, गैल्वनाइज उसको एक्टिव कर देना, रेटिफिकेशन किसी चीज़ को ऑफिशियल बना देना। अच्छा, this was one. Unveil mean सामने लेके आना। 2 4 5 3 and 1। Scores everyone, 2 4 5 3 and 1। चले 10 वर्ड्स हैं, इनमें से 5 वर्ड्स का मीनिंग सभी लोग कमेंट सेक्शन में लिखेंगे। Everyone will write the meaning of at least 5 words in the comment section, सभी को लिखना है। आज का डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन यही है कि कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में अवेयरनेस आप कैसे फैला सकते हो। कॉन्स्टिट्यूशन को लेके आपने क्या पढ़ा सेकेंड आर्टिकल में, 2 लाइन लिखना, 3 लाइन लिखना, बट लिखना ज़रूर कि कॉन्स्टिट्यूशन को लेके आपने क्या पढ़ा सेकेंड आर्टिकल में।
यस, चलिए Error Detection की क्लास अभी हम करेंगे। ये सारे क्वेश्चंस मैं आपको करवाऊंगी एरर की क्लास में। सो, डेढ़ बजे करेंगे आज हम एरर की क्लास, 1:30 पी एम पे Unacademy लर्निंग एप्लीकेशन पे ही होगी। आज का परफेक्शन के बैच सबके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट है, तो मेक श्योर कि आप परफेक्शन बैच को ज़रूर अटेंड करें साढ़े आठ बजे। और आज की डेढ़ बजे वाली क्लास भी Unacademy लर्निंग एप्लीकेशन पे होगी। दोनों तीनों क्लासेस फ्री ऑफ कॉस्ट हैं, तो जितने भी बच्चे हैं जो नहीं अफोर्ड कर पा रहे हैं वो तो अटेंड करें ही करें। कोड क्या लगाओगे? NIMISHA, N I M I S H A, इस कोड को लगाओगे आपको मैक्सिमम आपकी ये क्लासेस ओपन भी हो जाएंगी। जो बच्चे Subscription लेने का प्लान कर रहे हैं, मुझसे कंप्लीट इंग्लिश पढ़ना चाहते हैं, बिल्कुल बेसिक लेवल से बिल्कुल एडवांस लेवल तक, वो आज के आज ही Unacademy लर्निंग एप्लीकेशन का Subscription ले लेंगे। बारह या चौबीस महीने में से कोई भी एक Subscription आप ले सकते हो। ट्वेंटी फोर मंथ्स लोगे आपको सबसे सस्ता पड़ेगा। कोड लगा दोगे NIMISHA, N I M I S H A, आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा। आइकॉनिक लोगे आपको बुक्स भी मिल जाएंगी हार्ड कॉपी में, ठीक है। चलो तो आज का सेशन हम यहीं एंड कर रहे हैं। तीन सेंटेंसेस सभी लोग मिलके बोलेंगे। ये टेलीग्राम चैनल आप ज्वाइन कर लो, आपको सारा पीडीएफ मिल जाएगा। Telegram channel is daily editorial with Nimisha Bansal. तीन सेंटेंसेस सभी लोग मिलके बोलेंगे। One two three and go. English is a very easy language. I am very good at English and I'll definitely get my dream job. Thank you everyone. Bye bye. Take care. Stay blessed and tata.